हेलो, गुड मॉर्निंग, जोहार, मैं संजय और आप देख रहे हैं news jharkhand. चलिए जानते हैं आज के मुख्य 25 बड़ी खबरों को।
पहली बड़ी खबर की बात तो भीषण गर्मी से स्कूली बच्चों को राहत। रांची में सुबह छह से साढ़े दस बजे तक स्कूलों का संचालन, डीसी ने दिया आदेश। झारखंड में कभी कभार मौसम का मिजाज बदलने के बाद भी भीषण गर्मी से राहत नहीं मिल पा रही है। चिलचिलाती धूप से लोगों की परेशानी बढ़ी हुई है। इसी बीच स्कूल जाने वाले छात्र गर्मी से बेहद परेशान हैं। इनके स्वास्थ्य को ध्यान में रखकर रांची के उपायुक्त छवि रंजन ने स्कूलों की टाइमिंग में बदलाव करने का आदेश दिया है। इसके तहत अब सुबह छह से साढ़े दस बजे तक ही स्कूलों का संचालन किया जाएगा। आपको बता दें कि 13 अप्रैल को स्कूल का समय सुबह छह बजे से दोपहर 12 बजे तक निर्धारित किया गया था। रांची में अब सुबह छह से साढ़े दस बजे तक ही स्कूल चलेंगे। भीषण गर्मी को लेकर डीसी ने आदेश जारी किया है। रांची जिले में तापमान वृद्धि के कारण अत्यधिक गर्मी को देखते हुए उपायुक्त सह जिला दंडाधिकारी छवि रंजन ने स्कूलों की टाइमिंग को लेकर नया निर्देश जारी किया है। रांची के सभी सरकारी, निजी एवं अन्य स्कूलों के समय में बदलाव कर दिया गया है। इसके तहत अब सुबह छह बजे से लेकर साढ़े दस बजे तक ही स्कूलों का संचालन किया जाएगा। अगली बड़ी खबर की बात करें तो संकट में हेमंत सोरेन, मुख्यमंत्री की कुर्सी पर खतरा, चुनाव आयोग ने भेजा कार्रवाई का नोटिस। चुनाव आयोग ने झारखंड के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन को नोटिस भेजकर यह बताने के लिए कहा है कि उनके पक्ष में खदान का पट्टा जारी करने के लिए उनके खिलाफ कार्रवाई क्यों नहीं की जानी चाहिए, जो प्रथम दृष्टया लोक जनप्रतिनिधित्व अधिनियम की धारा नौ ए का उल्लंघन करती है। धारा नौ ए सरकारी अनुबंधों के लिए किसी सदन से अयोग्यता से संबंधित है। बहरहाल चुनाव आयोग का नोटिस मिलने के बाद झारखंड में सियासी भूचाल आ गया है। संभव है कि इस मामले में चुनाव आयोग हेमंत सोरेन को अयोग्य ठहरा सकती है, जिसके आधार पर उनकी विधानसभा की सदस्यता छिन जाएगी। इससे हेमंत सोरेन को मुख्यमंत्री की कुर्सी छोड़नी पड़ सकती है। यह मामला पूर्व मुख्यमंत्री रघुवर दास ने उठाया है। रघुवर ने राज्यपाल रमेश बैस को सीएम हेमंत सोरेन अपने नाम पर खदान लीज लेने का आरोप लगाते हुए दस्तावेज उपलब्ध कराए थे। गवर्नर ने पूरे मामले की जांच के लिए चुनाव आयोग को दस्तावेज भेजा है। भारत निर्वाचन आयोग ने दस्तावेज की सत्यता प्रमाणित करने के लिए राज्य के मुख्य सचिव से रिपोर्ट मांगी थी। अब इस पूरे मामले में संभावित कार्रवाई की घड़ी नजदीक आती दिख रही है। इससे पहले बीते दिन राज्यपाल रमेश बैस ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और गृहमंत्री अमित शाह से मिलकर झारखंड के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन के खिलाफ लाभ के दोहरे पद के मामले में कार्रवाई के पर्याप्त आधार होने की जानकारी दी थी। अगली बड़ी खबर की बात करें तो झारखंड में Panchayat chunav के बाद शुरू होगी छब्बीस हजार शिक्षकों की नियुक्ति प्रक्रिया। शिक्षा विभाग ने झारखंड कर्मचारी चयन आयोग को भेजा अधियाचना। झारखंड में Panchayat chunav के बाद छब्बीस हजार शिक्षकों की नियुक्ति प्रक्रिया शुरू की जाएगी। इसे लेकर स्कूली शिक्षा व साक्षरता विभाग ने झारखंड कर्मचारी चयन आयोग जेएसएससी को अधियाचना भेज दिया है ताकि चुनाव समाप्त होते ही शिक्षक नियुक्ति की प्रक्रिया शुरू की जा सके। राज्य में हाई स्कूल से लेकर प्राथमिक स्कूलों में शिक्षकों की भारी कमी है। शिक्षकों की कमी को देखते हुए लगातार राज्य सरकार से शिक्षक नियुक्ति की मांग की जा रही है।
स्कूलों में शिक्षकों की कमी की वजह से पाठ्यक्रम पूरा नहीं हो पाता है, जिससे छात्र काफी परेशान होते हैं। शिक्षकों की कमी को देखते हुए स्कूली शिक्षा व साक्षरता विभाग की ओर से झारखंड कर्मचारी चयन आयोग को छब्बीस हजार शिक्षकों के पद पर नियुक्ति करने का प्रस्ताव भेजा गया है। अगली बड़ी खबर की बात करें तो झारखंड में नक्सलियों की बड़ी साजिश नाकाम, चाईबासा के जंगल से तीन आईडी बम बरामद। झारखंड पुलिस को बड़ी सफलता हाथ लगी है। चाईबासा पुलिस ने तत्परता दिखाते हुए नक्सलियों की बड़ी साजिश नाकाम कर दी है। पश्चिमी सिंहभूम जिले के टोंटो थाना क्षेत्र के कटकुलोर के घने जंगल में भाकपा माओवादियों द्वारा सुरक्षा बलों को उड़ाने की साजिश नाकाम हो गई है। पुलिस ने इस घने जंगल में छिपा कर रखे गए तीन आईडी बम बरामद किए हैं। पुलिस अधीक्षक को मिली गुप्त सूचना के आधार पर जंगल में पुलिस द्वारा सर्च ऑपरेशन चलाया गया। इसी क्रम में पुलिस ने पत्थरों के बीच छिपा कर रखे गए तीन आईडी बम बरामद किए हैं। जानकारी के अनुसार पश्चिमी सिंहभूम जिले के पुलिस अधीक्षक आशुतोष शेखर को गुप्त सूचना मिली थी कि जिले के टोंटो थाना क्षेत्र में नक्सलियों की गतिविधियां बढ़ गई है। सूचना के आधार पर पुलिस अधीक्षक द्वारा दिए गए निर्देश के आलोक में सीआरपीएफ एक सौ संतानवे बटालियन व जिला सशस्त्र बल के द्वारा विशेष तलाशी अभियान चलाया गया। इसमें पुलिस को कामयाबी भी मिली। सर्च ऑपरेशन के दौरान पुलिस को तीन आईडी बम मिले हैं, इन्हें डिस्फ्यूज कर दिया गया है। इस तरह नक्सलियों की बड़ी साजिश नाकाम हो गई।
खबरों में आगे बढ़ने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आप चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दे, जिससे आपको झारखंड की हर छोटी बड़ी खबर का अपडेट आप तक पहुंचता रहे। चलिए बढ़ते हैं खबरों की ओर।
अगली बड़ी खबर की बात तो मलेशिया के बाद श्रीलंका में फंसे झारखंड के श्रमिकों ने सरकार से लगाई घर वापसी की गुहार। मलेशिया से राज्य के विभिन्न हिस्सों के रहने वाले श्रमिकों की देश वापसी की जारी प्रक्रिया के बीच अब श्रीलंका में फंसे राज्य के उन्नीस श्रमिकों ने भी सुरक्षित देश वापसी की गुहार लगाई है। ये सभी राज्य के गिरिडीह, हजारीबाग और धनबाद जिले के रहने वाले हैं। गंभीर आर्थिक संकट से जूझ रहे श्रीलंका में झारखंड के श्रमिक भी फंसे हुए हैं, जिन्हें ज्यादा मेहनताना देने का वादा कर कंपनी की तरफ से वहां भेजा गया था। इनमें से उन्नीस श्रमिकों ने सोशल मीडिया के जरिए केंद्र व राज्य सरकार से घर वापसी की अपील करते हुए त्राहिमाम संदेश भेजा है, जिसमें बताया गया है कि कल्पतरु ट्रांसमिशन कंपनी की ओर से पिछले तीन महीने का वेतन नहीं मिलने से वे दाने दाने के मोहताज हैं। इन श्रमिकों का कहना है कि उनके पासपोर्ट जब्त कर लिए गए हैं। बता दें कि यह कोई पहला मौका नहीं है जब दलालों के चक्कर में पड़कर विदेश गए कामगार वहां फंस जाते हैं। अगली बड़ी खबर की बात करें तो हैदराबाद से सीएम हेमंत सोरेन ने दिया स्वीट संदेश। इलाजरत भाजपा सांसद संजय सेठ से मिले गले। झारखंड में राजनीतिक कड़वाहट के बीच सीएम हेमंत सोरेन ने हैदराबाद से लोग को स्वीट संदेश दिया है। मारूपी सोरेन के इलाज के लिए बीते दिनों हैदराबाद आए मुख्यमंत्री ने सोमवार को यहां एक अस्पताल में इलाजरत मुख्य विपक्षी दल भाजपा के नेता और रांची सांसद संजय सेठ से भी मुलाकात की। सीएम हेमंत सोरेन ने रांची सांसद को गले लगाया और उनके जल्द स्वस्थ होने की शुभकामनाएं दी, उन्हें प्रोत्साहित भी किया। बता दें कि मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने सोमवार को हैदराबाद में इलाजरत रांची के सांसद संजय सेठ से मुलाकात की और मुख्यमंत्री ने सांसद संजय सेठ के स्वास्थ्य की जानकारी ली और कुशल क्षेम जाना। मुख्यमंत्री ने उनके जल्द स्वस्थ होने की कामना की है।
जानकारी के मुताबिक मुख्यमंत्री की मां रूपी सोरेन का इलाज भी इन दिनों हैदराबाद के एसी अस्पताल में चल रहा है। अगली बड़ी खबर की बात करें तो राजधानी रांची में ईद को लेकर सुरक्षा के पुख्ता इंतजाम, शहर के चप्पे चप्पे पर तैनात किए गए हैं पुलिस के जवान, ड्रोन से रखी जाएगी नजर। आज मंगलवार को होने वाले ईद पर्व को लेकर रांची में सुरक्षा के कड़े इंतजाम किए गए हैं। ईद को लेकर शहर में कहीं कोई गड़बड़ी ना हो, इसके लिए चप्पे चप्पे पर सुरक्षा बल तैनात किए गए हैं। शहर की सुरक्षा के लिए सुबह छह बजे से राजधानी में दो हजार अतिरिक्त पुलिस बल की तैनाती की गई है, जिसमें जिला बल, रैब की कंपनी भी लगाई गई है। रांची के सीनियर एसपी सुरेंद्र कुमार झा ने बताया है कि रांची के कचहरी स्थित कंट्रोल रूम और धुरवा स्थित नए कंट्रोल रूम से पूरे शहर की निगरानी की जाएगी। अगली बड़ी खबर की बात तो एक हफ्ते में वाटर टैक्स नहीं जमा करने पर नगर निगम काटेगा कनेक्शन। खराब आर्थिक स्थिति से गुजर रहे धनबाद नगर निगम ने अब अपने बकायेदारों पर दबाव बनाना शुरू कर दिया है। एक हफ्ते के अंदर वाटर टैक्स बकाया की राशि नहीं चुकाने पर नगर निगम पानी कनेक्शन काटेगा। नगर आयुक्त सत्येंद्र कुमार ने इस संबंध में सार्वजनिक नोटिस जारी करते हुए बकाया वाटर टैक्स जमा करने का निर्देश दिया है। नगर निगम की ओर से वाटर कनेक्शन लेने वाले उपभोक्ताओं के मोबाइल नंबर पर बकाया टैक्स की जानकारी भेजी जा रही है। मैसेज मिलने के एक हफ्ते के अंदर नगर निगम ने बकाया टैक्स देने का निर्देश दिया है। तेईस हजार उपभोक्ताओं पर नगर निगम का लगभग पैंतीस करोड़ रुपए बकाया है। अगली बड़ी खबर की बात तो झारखंड में ईद को लेकर सुरक्षा के पुख्ता इंतजाम, ड्रोन व सीसीटीवी कैमरे से होगी निगरानी। झारखंड में ईद की रौनक देखने को मिल रही है। मुस्लिम धर्मावलंबियों के बीच इसे लेकर उल्लास है, इसे लेकर सुरक्षा कड़ी रहेगी। लोहरदगा में ईद के अवसर पर विधि व्यवस्था बनाए रखने के उद्देश्य से जिले में पांच जोन बनाए गए हैं। प्रत्येक जोन में डीएसपी स्तर के अधिकारी पूरी व्यवस्था पर पैनी नजर रखेंगे। यह बातें पुलिस अधीक्षक आर राजकुमार ने सोमवार को प्रेस वार्ता में कही है। उन्होंने कहा है कि ईद के मद्देनजर लोहरदगा जिले को पांच जोन में बांटा गया है। ईद को लेकर जिला स्तर के साथ साथ थाना व ग्रामीण स्तर पर भी शांति समिति की बैठक कर ली गई है। उन्होंने ईद का त्यौहार आपसी प्रेम और भाईचारगी के साथ मनाने की अपील की है। अगली बड़ी खबर की बात तो आंधी के दौरान दीवार की ईंट गिरने से एक की मौत। कोडरमा के डोमचांच थाना क्षेत्र अंतर्गत नीरू पहाड़ी में सोमवार शाम को तेज आंधी के दौरान दीवार की ईंट गिरने से एक व्यक्ति की मौत हो गई। मृतक की पहचान कुंज बिहारी रजक काराखुंड कोडरमा निवासी के रूप में हुई है। मिली जानकारी के अनुसार मृतक युवक उदय मेहता के नवनिर्मित मकान में दरबानी का काम करता था। घटना के बाद मृतक के स्वजन शव को अपने घर ले गए। इधर घटना की सूचना मिलते ही डोमचांच थाना प्रभारी अब्दुल्ला खान मृतक के घर पहुंचकर शव को कब्जे में लेकर जो है अंत्य परीक्षण के लिए कोडरमा सदर अस्पताल भेज दिया है। पुलिस मामले की जांच कर रही है। अगली बड़ी खबर की बात तो पानी की खोज में गांव आए हिरन को कुत्तों ने दौड़ाया, तालाब में डूबने से मौत। हजारीबाग के केरेडारी थाना क्षेत्र के ग्राम जोरदाग स्थित बड़की पोखर में पानी पीने आए हिरन की तालाब में डूबने से मौत हो गई। जानकारी के अनुसार गांव में पहुंचे हिरन को कुत्तों ने घेर लिया तो जान बचाने के लिए भाग रहा हिरन तालाब के गहरे पानी में डूब गया। पानी में डूबने के कारण हिरन की मौत हो गई। बाद में गांव वालों ने इसकी जानकारी बड़कागांव वन क्षेत्र के कर्मियों को दी। वन विभाग के सिपाही कृष्ण प्रसाद ने मृत हिरन को कब्जे में लेकर वन विभाग की प्रक्रिया के तहत दफना दिया।
ज्ञात हो कि बीते कुछ दिन पूर्व भी पानी की तलाश में हिरन का बच्चा तालाब पहुंचा था, जिसे ग्रामीणों के सहयोग से वन विभाग को सौंप दिया गया था। क्षेत्र में पड़ रही भीषण गर्मी और सूख चुके नदी तालाब के कारण अक्सर जंगल के जीव जंतु पानी की तलाश में आसपास के गांव में पहुंचते हैं और उन्हें अपना प्राण संकट में डालना पड़ता है। अगली बड़ी खबर की बात तो झारखंड के लातेहार में टला बड़ा हादसा, रेलवे ट्रैक पर गिरे पहाड़ के बड़े बड़े टुकड़े। झारखंड के लातेहार जिले के बरकाकाना बरवाडीह रेलखंड के रिचुघुटा और चेतर स्टेशन के बीच रविवार की दोपहर तीसरी रेल लाइन निर्माण के दौरान एक बड़ा हादसा होते होते टल गया। ब्लास्टिंग के दौरान पहाड़ के बड़े बड़े टुकड़े टूटकर अप लाइन के रेलवे ट्रैक पर जा गिरे। इससे रेलवे ट्रैक पूरी तरह से क्षतिग्रस्त हो गया और अप लाइन पर ट्रेन का परिचालन पूरी तरह से बाधित हो गया। करीब तीन घंटे तक रेल परिचालन बाधित रहा। मौके पर पहुंचे रेलवे के अधिकारियों ने कंपनी के इंजीनियर व कर्मियों को लापरवाही के लिए जमकर फटकार लगाई। अगली बड़ी खबर की बात तो कोरोना वैक्सीनेशन पर सुप्रीम कोर्ट का डिसीजन, लोगों को वैक्सीन लेने के लिए मजबूर नहीं कर सकती सरकार, सुप्रीम कोर्ट ने कहा। यह आर्टिकल 21 के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट ने सोमवार को कहा कि किसी भी व्यक्ति को वैक्सीनेशन के लिए बाध्य नहीं किया जा सकता है। जस्टिस एल नागेश्वर राव और जस्टिस बी आर गवाई की बेंच ने सुनवाई करते हुए कहा कि आर्टिकल 21 के तहत व्यक्ति की शारीरिक अखंडता को बिना अनुमति नहीं भंग की जा सकती है। ऐसे में देश में वैक्सीनेशन अनिवार्य नहीं किया जा सकता है। सुप्रीम कोर्ट का कहना है कि कुछ राज्य सरकारों ने जो शर्तें लगाई है, सार्वजनिक स्थानों पर नॉन वैक्सीनेटेड लोगों को बैन करना सही नहीं है। इसके अलावा सुप्रीम कोर्ट ने केंद्र को कोविड नाइन्टीन टीकाकरण के प्रतिकूल प्रभाव का डेटा सार्वजनिक करने का भी निर्देश दिया है। हालांकि कोर्ट ने यह भी कहा है कि वह संतुष्ट है कि मौजूदा वैक्सीन नीति को अनुचित और स्पष्ट रूप से जो मनमाना नहीं कहा जा सकता है। सुप्रीम कोर्ट का कहना है कि सरकार सिर्फ नीति बना सकती है और जनता की भलाई के लिए कुछ शर्तें लगा सकती है। अगली बड़ी खबर की बात करें तो लोहरदगा में पुलिस ने की छापेमारी। बगड़ू थाना क्षेत्र के मेरली और बड़ चोरगाई गांव से अवैध शराब बरामद, एक गिरफ्तार। लोहरदगा जिले में अवैध शराब कारोबार के खिलाफ पुलिस को बड़ी सफलता मिली है। पुलिस अधीक्षक आर राजकुमार के निर्देश पर शराब की अवैध बिक्री के खिलाफ अलग अलग थाना क्षेत्रों में छापेमारी हो रही है। इसी के तहत पुलिस को गुप्त सूचना मिली कि बगड़ू थाना इलाके में नशे का कारोबार तेजी से फल फूल रहा है। इसके बाद एसडीपीओ वरिष्ठ नारायण सिंह के निर्देश पर थाना क्षेत्र के मेरली और बड़ चोरगाई गांव में छापेमारी कर कुल 441 लीटर अवैध अंग्रेजी शराब बरामद की गई है। इस मामले में एक व्यक्ति को गिरफ्तार भी किया गया है। अगली बड़ी खबर की बात करें तो Panchayat chunav दूसरे चरण के उम्मीदवारों को 5 मई से देना होगा खर्च का ब्यौरा। रांची में दूसरे चरण के चुनाव को लेकर 30 अप्रैल को नामांकन प्रक्रिया समाप्त हो गई है। 4 मई को चुनाव चिन्ह आवंटित किया जाएगा। दूसरे चरण में बेड़ू, लापुंग, इटकी, नगड़ी और कांके प्रखंड में वार्ड सदस्य, मुखिया, पंचायत समिति सदस्य और जिला परिषद सदस्य के लिए 19 मई को मतदान और 22 मई को मतगणना होगी। चुनाव लड़ने वाले सभी प्रत्याशियों को चार चरणों में अपने खर्च का ब्यौरा रांची जिला प्रशासन को देना है। झारखंड निर्वाचन आयोग के दिशा निर्देश के आलोक में रांची जिले में डीसी छवि रंजन ने वे अनुवीक्षण कोषांग का गठन किया है। अगली बड़ी खबर की बात तो गांव में घुसेंगे हाथी तो बजेगा हुटर। झारखंड में इंसानों और हाथियों के बीच टकराव को रोकने के लिए animal intrusion detection and repellent system को सारंडा में पायलट प्रोजेक्ट के तौर पर लगाया गया है। सोलर पावर से चलने वाली इस मशीन की रेंज में जानवरों के दाखिल होते ही यह स्वतः सक्रिय हो जाती है। जानवरों के खेतों और रिहायशी इलाकों में आते ही इसका सेंसर अलार्म चालू हो जाता है। इससे ग्रामीण अलर्ट हो जाते हैं। साथ ही मशीन से इंफ्रारेड किरणें निकलने लगती है। हाथी इन किरणों के प्रति बेहद संवेदनशील होते हैं और खतरा भांप कर उल्टी दिशा की ओर भाग निकलते हैं। मशीन में लगा जीएसएम नेटवर्क तुरंत वन विभाग को भी सूचना दे देता है। एनिडर्स में कैमरे भी हैं जो हाथियों की गतिविधियों को रिकॉर्ड कर लेता है। इससे वन विभाग को हाथियों के झुंड की पहचान और उनकी गणना में मदद मिलेगी। अगली बड़ी खबर की बात करें तो विधायक भानु प्रताप शाही को हाईकोर्ट से नहीं मिली राहत। भवनाथपुर के भाजपा विधायक भानु प्रताप शाही को हाईकोर्ट से राहत नहीं मिली है। हाईकोर्ट ने भानु प्रताप शाही की उस याचिका को खारिज कर दी है जिसमें उन्होंने मनी लॉन्ड्रिंग में तय किए गए आरोपों को चुनौती दी थी। ईडी ने शाही के खिलाफ सात करोड़ से अधिक के मनी लॉन्ड्रिंग के मामले में आरोप गठित किया है। इसके खिलाफ उन्होंने याचिका दायर की है। भानु की ओर से कहा गया है कि ईडी ने उनके रिश्तेदारों और उनकी संपत्ति दोनों को शामिल कर लिया है, इसलिए उनके खिलाफ जो आरोप गठन किया गया है वह सही नहीं है। ईडी की ओर से बताया गया है कि जो है डिस्चार्ज पिटीशन मामले में पूरे साक्ष्य के आकलन एवं प्रथम दृष्टि के आधार पर कोई फैसला नहीं दिया जा सकता है। सुनवाई के बाद अदालत ने भानु की याचिका खारिज कर दी। अगली बड़ी खबर की बात तो झारखंड में नशे पर नकेल, सरायकेला में अवैध मिनी शराब फैक्ट्री का भांडाफोड़, पलामू के हैदरनगर में ग्यारह सौ पचहत्तर बोतल शराब बरामद। झारखंड के दो जिलों में अवैध शराब कारोबार की रोकथाम में पुलिस को बड़ी सफलता मिली है। एक तरफ जहां सरायकेला खरसावां में अवैध मिनी शराब फैक्ट्री का खुलासा हुआ है, वहीं पलामू के हैदरनगर इलाके में ग्यारह सौ पचहत्तर बोतल शराब बरामद की गई है। माना जा रहा है कि Panchayat chunav के मद्देनजर बड़े पैमाने पर शराब की मांग बढ़ गई है। इसे पूरा करने के लिए शराब माफिया तरह तरह के हथकंडे अपना रहे हैं। पुलिस इन मामलों की जांच कर रही है। अगली बड़ी खबर की बात तो सादे लिबास में पुलिस की धौंस, गिरिडीह के डुमरी में पुलिसकर्मी और टोल कर्मियों में मारपीट। सादे लिबास में निजी कार से जा रहे पुलिसकर्मी और टोल कर्मियों में मारपीट हो गई। इस घटना के बाद दोनों पक्ष द्वारा थाने में आवेदन दिया गया है। मारपीट की घटना सीसीटीवी में कैद हो गई है। यह पूरा मामला दिल्ली हावड़ा नेशनल हाईवे पर डुमरी के पास की है। मिली जानकारी के अनुसार एक कार पर सवार होकर हजारीबाग जिला पुलिस का एक कर्मी जा रहा था। मिली जानकारी के अनुसार एक कार पर सवार होकर हजारीबाग जिला पुलिस का एक कर्मी अन्य तीन चार लोगों संग देवघर से वापस हजारीबाग जा रहा था। डुमरी के पास अवस्थित एनएचएआई के टोल प्लाजा के पास वह अपनी कार लेकर जो है लोकल लेन में चला गया, जहां पर टोल कर्मियों ने वाहन को रोक दिया और टोल टैक्स की मांग कर दी।
इसी बात को लेकर सादे लिबास में वाहन पर सवार पुलिसकर्मी नाराज हो गया और बात मारपीट तक पहुंच गई। कुछ देर बाद इस मामले में लोकल थाना की एंट्री हुई और रात में मामला शांत किया गया। हालांकि अब टोल कर्मी सीधे तौर पर न सिर्फ हजारीबाग जिला पुलिस के कर्मी पर मारपीट का आरोप लगा रहे हैं, बल्कि लोकल थाना की पुलिस पर भी सवाल उठा रहे हैं। अगली बड़ी खबर की बात करें तो झारखंड में सामुदायिक स्वास्थ्य अधिकारी की 660 वैकेंसी। झारखंड में सामुदायिक स्वास्थ्य अधिकारी पद पर बम्पर भर्ती निकली है। झारखंड में सामुदायिक स्वास्थ्य अधिकारी की 660 वैकेंसी है। सामुदायिक स्वास्थ्य अधिकारी पद पर चयन के लिए ब्रिज कोर्स प्रोग्राम के लिए प्रतियोगिता परीक्षा 2022 का आयोजन किया जाना है। इसके लिए आवेदन प्रक्रिया चल रही है। झारखंड ग्रामीण स्वास्थ्य मिशन की ओर से जारी नोटिफिकेशन के अनुसार सामुदायिक स्वास्थ्य अधिकारियों की नियुक्ति हेल्थ एंड वेलनेस सेंटर पर की जाएगी। इस भर्ती के लिए आवेदन की अंतिम तिथि 4 मई 2022 है। इस भर्ती के लिए ऑनलाइन आवेदन आधिकारिक website J C E C E B dot Jharkhand dot G O V dot I N पर जाकर करना है। सामुदायिक स्वास्थ्य अधिकारी पद पर भर्ती के लिए उम्मीदवारों को झारखंड के किसी स्कूल से बारहवीं पास होना जरूरी है। साथ ही स्थानीय रीति रिवाज, भाषा एवं परिवेश का ज्ञान होना जरूरी है। इसके अलावा उम्मीदवारों के पास G N M, R N, R M, B A M S आदि में से कोई डिग्री होनी चाहिए। अगली बड़ी खबर की बात तो 120 बोतल देसी शराब के साथ दो गिरफ्तार, बाइक जब्त। बाइक पर शराब ले जा रहे बिहार के दो युवकों को पुलिस ने धर दबोचा है। उनके पास से 120 बोतल देसी शराब भी बरामद हुई है। बिहार झारखंड की सीमा पर अवस्थित उरकुसिया चेकनाका पर पुलिस ने बाइक पर शराब ले जा रहे बांका के दो युवकों को गिरफ्तार किया है। दोनों के पास से जो लैला ब्रांड की 120 बोतल देसी शराब बरामद की है।
तो ये थी आज की झारखंड के टॉप बड़ी खबरें। इसी तरह झारखंड की हर छोटी बड़ी खबर देखने के लिए आप हमारे चैनल न्यूज झारखंड चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दीजिए, जिससे आपको झारखंड की हर छोटी बड़ी खबर का अपडेट आप तक पहुंचता रहे। तो आज के लिए बस इतना ही, हमें दीजिए इजाजत, फिर मिलते हैं नेक्स्ट न्यूज में।